नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए एमपी बोर्ड कक्षा नवी हिंदी विषय के अंतर्गत प्रोजेक्ट नंबर पाँच लेकर आया हूँ। तो देखो, एमपी बोर्ड ने सभी विषय के लिए कक्षा नवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं में प्रोजेक्ट के जो प्रश्न उन्होंने अपनी वेबसाइट पर दे रखे हैं और उन्हीं प्रोजेक्ट के जो प्रश्न दिए उन्हीं में से आपको जो प्रायोजना कार्य है वो तैयार करने हैं। तो आप उसके लिए क्या करोगे, सबसे पहले ए फोर साइज जिसमें आप फोटो कॉपी कराते हो वो आप पेज खरीद लेंगे, कुछ स्केच कलर पेन खरीद लेंगे और स्केल वगैरह आप रखेंगे। फिर सबसे पहले जो पहला पेज रहेगा फ्रंट, उसमें जैसे ये हमने देखो ये पूरा कंप्यूटर पे बनाया है, आप चाहो तो कंप्यूटर से निकाल लो और चाहे तो आप यहाँ से अपने प्रोजेक्ट का ये डिज़ाइन जो बॉर्डर है ये बना सकते हैं। मैंने ये थोड़ा नॉर्मल लिया है, आप अच्छा बना सकते तो अच्छा बना लें, अगर नॉर्मल बना सकते हो तो नॉर्मल, ये आपके ऊपर डिपेंड। अगर नहीं बनाना आता तो आप इसके रख के ऐसे लाइन भी खींचकर डार्क कर सकते हो, ठीक। उसके पश्चात फिर ऊपर लिखेंगे सबसे पहले अपने विद्यालय का नाम, जैसे मैंने यहाँ लिख कर रखा है एकलव्य उच्चतर माध्यमिक विद्यालय देवास मध्य प्रदेश। उसके ठीक नीचे लिखेंगे प्रायोजनाकार और इसको क्या करेंगे बॉक्स में बंद कर देंगे, जिससे क्या होगा project work आपका दूर से दिखाई देगा। तत्पश्चात नीचे फिर लिखेंगे विद्यार्थी का नाम, है ना, विद्यार्थी का नाम लिखा जैसे अनूप चौधरी, तो यहाँ पर आप अपना नाम लिख देना। फिर शिक्षक का नाम, तो यहाँ श्री राम किशोर लिखा है, आप अपने शिक्षक का नाम यहाँ पर लिख देंगे। कक्षा नवीं ये ऐसे ही लिखेंगे। रोल नंबर अगर आपको प्रोजेक्ट फाइल जमा करने से पहले मिल जाए तो लिख देंगे, अगर नहीं मिले तो फिर आप ऐसे ही जमा कर देंगे। नाम आपका और लेडीज में लिखा है और वैसे हिंदी इस तरह से लिखेंगे। फिर उसके पश्चात नीचे काले पेन से आप जो प्रोजेक्ट का प्रश्न है वो लिख देंगे। तो ये प्रश्न नंबर पाँच इस प्रकार से है। कुछ ऐसे व्यक्ति भी हुए हैं जिनकी जन्मभूमि अन्य देश है, लेकिन उन्होंने अपनी कर्मभूमि भारत को बनाया है। ऐसे किसी एक व्यक्ति की जानकारी एकत्रित कर संक्षिप्त लेख तैयार कीजिए। अब इसको समझ लो, इन्होंने ये कहा कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, स्त्री पुरुष महापुरुष, जिनका जन्म तो भारत के बाहर हुआ है, लेकिन उन्होंने भारत में आकर यहीं की नागरिकता ग्रहण करके यहाँ के लिए अपना पूरा जीवन समर्पण कर दिया। तो ऐसे किसी एक व्यक्ति की जानकारी आप एकत्र या इकट्ठा करके कलेक्ट करके संक्षिप्त में क्या, क्या करेंगे, लेख तैयार करेंगे, ठीक। और ठीक इसके नीचे लिख देंगे सत्र, जो भी सत्र रहे तो हमने 2022-23 में लिखा तो 2022-23 में लिखा, आप जिस सत्र में लिखेंगे वही यहाँ पर शो कर देंगे। अब उसके पश्चात ये तो हो गया आपका फ्रंट पेज। अब आता है पेज नंबर दूसरा, तो दूसरा से हम लिखना शुरू करेंगे। हमने ऊपर ही लिख दिया प्रायोजनाकार, ठीक। अगर चाहे तो यहाँ पर नंबर भी लिख सकते हैं। इसके ठीक नीचे लिख देंगे काले या इसके पेन से या पेन से लिख देंगे उत्तर। अब जो ये उत्तर रहेंगे ये आप लिखेंगे पेन से, है ना। काले स्केच से लिखोगे तो बहुत बड़ा लिखेगा और पेज बहुत भरेंगे। तो आप चाहो तो ये ब्लू पेन से लिख लो या किसी दूसरे कलर पेन से बाजार से खरीद कर लिख सकते हैं। तो लिखेंगे किस प्रकार उत्तर, इस तरह से लिखेंगे। कुछ ऐसे व्यक्ति हुए हैं जिनका जन्म तो भारत के बाहर हुआ है, लेकिन उन्होंने कर्मभूमि भारत को बनाया है, जैसे Mother Teresa, Annie Besant, Father Camille Bulcke आदि। यानी इनके नाम तुमने दिए, इससे और भी अधिक हो सकते हैं। उसके पश्चात आप लिखेंगे, यहाँ पर हम फादर कामिल बुल्के की संक्षिप्त जानकारी प्रस्तुत कर रहे हैं। तो ये देखो हमने फादर कामिल बुल्के को लिया, आप चाहो तो किसी और को भी ले सकते हो। अब हम शुरू करते हैं। तो पहली हेडिंग डालेंगे, लिखेंगे फादर कामिल बुल्के का व्यक्तित्व, और इसके नीचे हमने ये फादर कामिल बुल्के का देखो पेन से छोटा सा नॉर्मल चित्र बनाकर यहाँ चित्र भी लिख दिया फादर कामिल बुल्के। ठीक है, अब उसके पश्चात हम लिखना शुरू करेंगे। क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिख दिया फादर कामिल बुल्के का संक्षिप्त परिचय। तो उसके पहले उसके बाद फिर क्या करेंगे, एक तरफ हमने लिख दिया नीले से, दूसरे ए, काले से, और दूसरी तरफ लिख दिया नीले से। तो ऐसा आप भी करेंगे। तो नाम फादर कामिल बुल्के, जन्म 1 सितंबर 1909, जन्म स्थान रैम्स चैपल बेल्जियम, शिक्षा का स्थान इंजीनियरिंग बीए एमए पीएचडी। शिक्षा का स्थान नहीं होगा बल्कि ये आएगा यहाँ पर शिक्षा, है ना, सिर्फ शिक्षा। ये तो आप ऐसे इतना लिख दो शिक्षा, तो इंजीनियरिंग बीए एमए और पीएचडी, और बी एमए भी हिंदी में, पीएचडी भी इनकी हिंदी में रही। अब उसके पश्चात फिर लिख देंगे कर्मभूमि। तो कर्मभूमि इनकी जन्म ए, हुआ था इनका बेल्जियम में और कर्मभूमि है भारत। कर्म क्षेत्र हिंदी साहित्य लेखक, यानी हिंदी के क्षेत्र में इन्होंने बहुत काम किया। रचनाएं नया विधान, मुक्तिदाता, रामकथा उत्पत्ति और विकास, हिंदी अंग्रेजी शब्दकोश, नील पंछी। फिर उसके पास बाद आता है पुरस्कार, तो पुरस्कार को पद्म भूषण मिल चुका था। फिर विशेषकर वे इलाहाबाद वालों को मायके वाला कहते थे, महादेवी वर्मा को दीदी कहते थे। डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा को वे अपना प्रेरणा स्रोत मानते हैं। वे हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में देखना चाहते थे। फिर आता मृत्यु, तो 17 अगस्त उन्नीस सौ बयासी को उनकी मृत्यु हो गई थी। मृत्यु का स्थान, तो इनका इनकी मृत्यु कहाँ हुई थी? दिल्ली, यानी भारत में। जन्म लिया था बेल्जियम में और पूरा जीवन इन्होंने समर्पण कर दिया भारत को, और यहीं पर अंतिम इन्होंने सांस ली।
ये तो हो गया व्यक्तित्व, अब आता है कृतित्व। तो देखो व्यक्तित्व में उनके स्वयं के बारे में और कृतित्व उन्होंने अपने जीवन में क्या क्या किया, ये दोनों में व्यक्तित्व कृतित्व में अंतर है। तो दूसरी हेडिंग फादर कामिल बुल्के का कृतित्व, अब इसके अंतर्गत आप क्या लिखेंगे हम उसके बारे में पढ़ते हैं। बुल्के ने उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में भारत की नागरिकता ले ली थी। हिंदी और संस्कृत भाषा पंडित बद्रीदत्त शास्त्र से सीखी थी। हिंदी से बीए, एमए और पीएचडी की थी। उसके बाद झारखंड रांची के सेंट जेवियर कॉलेज में हिंदी और संस्कृत विभाग के क्या विभागाध्यक्ष बने। फिर आगे सन 1950 ईस्वी में वे बिहार के राष्ट्रभाषा परिषद के कार्यकारिणी के सदस्य बने। सन 1972 में केंद्रीय हिंदी समिति के भी सदस्य रहे। फिर पैराग्राफ छोड़कर हम लिखेंगे कि फादर बुल्के ने भारत में हिंदी विषय पर शिक्षा प्राप्त करने के बाद पूरे जीवन हिंदी के लिए कार्य किया। वे हिंदी भाषा को राष्ट्रभाषा के रूप में देखना चाहते थे। उसके पश्चात फिर अगला हम पैराग्राफ छोड़कर लिखेंगे, क्या लिखेंगे? फादर कामिल बुल्के सन्यासी अवश्य थे, लेकिन वे जिनसे रिश्ता बनाते थे उसे कभी तोड़ते नहीं थे। वे आप वे अपने, ये यहाँ पर होगा अपने या अपने गलत लिखा, अपने प्रियजनों के सुख दुख में हमेशा साथ रहते थे। बुरे वक्त पर घर के बड़ों की बात सांत्वना देते थे। तो ये हो गया इनका कृतित्व। इन्होंने अपने जीवन में कौन कौन सी रचनाएं रची और हिंदी पर विशेष कार्य किया। और जो इनके सगे संबंधी भारत में थे, सगे संबंधी का मतलब यहाँ पर उनके रिश्तेदार नहीं बल्कि उनके मित्र वगैरह थे, उनसे जिससे भी वो एक बार अपने अच्छी मित्रता कर लेते फिर उसके सारे सुख दुख में हमेशा वो साथ खड़े रहते थे। तो इस प्रकार ये प्रोजेक्ट नंबर पाँच हो गया समाप्त। अब अगर इसको आप पढ़ना देखना चाहते हो, लिखना चाहते हो देखकर, तो इसे आप W W Hindi A dot Hindi Bharati dot in पर भी जाकर क्या कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं, यानी वहाँ से देखकर आप पढ़ सकते हैं। तो इस तरह से आप प्रोजेक्ट जब बनाएंगे तो बहुत ही साफ सुथरा, सुंदर और अट्रैक्टिव बनाएंगे, ठीक है। और किसी प्रकार की उसमें अशुद्धियाँ ना रहे, ये ध्यान रखना। अगर इसके बाद भी किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो हमें कमेंट करके अवश्य बताइएगा, और हिंदी से विषय से संबंधित कोई प्रश्न हो तो भी वो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो फिर आशा करता हूँ कि यह प्रोजेक्ट आपको पसंद आएगा और समझ में भी आ गया होगा। तो फिर आज के लिए इतना ही, अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।